ओडिशा को पहली मुसलिम विधायक मिली है इस विधायक नहीं थी हासरश दिया है क्योंकि आजादी के बाद ओडिशा में यह पहली मुसलिम विधायक है नाम है सोफिया फिर्दोस सोफिया फिर्दोस ओडिसा की बारा बती कटक की कॉंग्रेस सीट से जीद दर्श का चर्चा वे आई हैं सोफिया ने बीजेपी के एक लोग प्रियस थी रोग विशेशंग्या पूर्ण चंद्र महापात्रा को आट हजार एक वोटो से हराया है आई ये जानते की कौन है सोफिया फिर्दोस इस चुनाओ में कॉंग्रेस ने उन्हें उम्मिदवार बनाया था 32 वर्षे सोफिया फिर्दोस राजनितिक परिवार से तालूक रखती है सोफिया कॉंग्रेस के वरिष्टर नेता मोहमद मोकीम की बेटी है कॉंग्रेस पाइटी ने 2024 के ओडिसा विदान सभा चुनाओ में मोकीम की जगह सोफिया फिर्दोस को मैदान में उतारा जो विजए हुई सोफिया पेशे से सिवील इंजिनियर है और एक रियल इस्टेट फर्म की निदेशक है उन्होंने 2022 में इंडियन इंस्टिट आफ मैनेजमेंट बैंगलोर से एक्जेकिटिव जनरल मैनेजमेंट प्रोग्राम भी पूरा किया सोफिया ने साल 2023 में Confederation of Real State Developers Association of India के भूमनेश्वर चैप्टर का धिक्ष चुना गया जबकि सोफिया की शादी बिजनस्मेन शेक मेराज उलहक से हुई है महीं सोफिया फिर्दोस ओडिसा की पहरी महिला मुख्यमंदरी नंदिनी सत्पती के नक्षे कदम पर चलती है जिन्होंने 2022 में इसी विदानसभा शेत्र का प्रतिनी दित्व किया था बता दे कि साल 2024 के ओडिसा विदानसभा चुनाओं में बीजेपी ने 147 सीटों में से 48 सीटे जीत कर बहुमत हासिल किया राज़मे मुख्यमंदरी नवीन पतनायक और बिजो जनता दल के 24 साल के शासन को समाप्त कर दिया सोफिया फिर दोस सामाजिक कारेकरमों में हमेशा बढ़ चर कर हिस्सा लेती है उन्होंने अपने पिता के लिए कई बार चुनाओं प्रचारों में भी मदद की थी और सुप्रीम कोट द्वारा लोन फ्रॉड केस में मोकिम की सजा पर रोक लगाने से इंकार करने के बाद कॉंग्रेस में सोफिया को इस सीट से उम्मिदवार बनाया